भारतीय रेलवे लगातार विस्तार कर रहा है। लगातार vande bharat train की संख्या बढ़ाई जा रही है। bullet train का काम तेजी से चल रहा है, लेकिन इस साल के अंत तक ऐसी ट्रेन चलने वाली है, जिसे देखकर आप बाकी ट्रेनों को भूल जाएंगे। हवा यानी हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन दिसंबर 2023 से शुरू होने वाली है। हाइड्रोजन ट्रेन हाइड्रोजन फ्यूल से चलने वाली ट्रेन है। इस रेलगाड़ियों में डीजल इंजन के बजाय हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स लगाए जाते हैं। देश के ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए इंडियन रेलवे हाइड्रोजन ट्रेन चलाने जा रहा है। रेलवे ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। यह देश के आठ हेरिटेज रूटों के लिए चलाया जाएगा। इस हाइड्रोजन ट्रेन को लेकर कई बदलाव किए जाएंगे। इसकी डिजाइन में भी अंतर होगा। हाइड्रोजन ट्रेन 1950 से 60 दशक के ट्रेनों को रिप्लेस करेंगी। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों को हाइड्रेल भी कहा जाता है। आसान भाषा में हाइड्रोजन ट्रेन वह है जो हाइड्रोजन का इस्तेमाल ईंधन के रूप में करती है, यानी इन ट्रेनों में इंजन के तौर पर हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोजन ट्रेनें कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड या पार्टिकुलेट मैटर जैसे नुकसानदायक गैसों का उत्सर्जन नहीं करती है। यानी हाइड्रोजन ट्रेनें पुरानी ट्रेडिशनल ट्रेनों के मुकाबले एनवायरमेंट फ्रेंडली होती है। साथ ही हाइड्रोजन गैसों को काफी नेचुरल तरीके से बनाया जा सकता है। इंडियन रेलवे की ओर से हाइड्रोजन ट्रेन को टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए चलाया जाएगा। रेल मंत्रालय ने जानकारी दी है कि हाइड्रोजन ट्रेन को शुरुआत में देश के अलग अलग आठ रूटों पर चलाया जाएगा, जिसे दिसंबर 2023 तक शुरू किया जा सकता है। आइए जानते हैं यह हाइड्रोजन ट्रेन कौन कौन से रूटों पर चलाई जाएंगी। सरकार ने हाइड्रोजन ट्रेन को लेकर एक खास प्लानिंग की है। सरकार ने हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया है, जिसके तहत इन ट्रेनों को हेरिटेज रूटों पर चलाया जाएगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि इन ट्रेनों के चलने से देश ग्रीन एनर्जी की दिशा में और आगे बढ़ेगा। इसका मतलब यह होगा कि ये धरोहर मार्ग पूरी तरह से हरित हो जाएंगे। भारत में अब जल्द ही चीन और जर्मनी के तरह हाइड्रोजन ट्रेनें चलने वाली है। डॉट रेलवे दिसंबर तक अपने नैरो गेज धरोहर मार्गों पर हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों को शुरू करेगा। ये पूरी तरह प्रदूषण मुक्त होंगी। इसका मतलब ये होगा कि ये हेरिटेज रूट पूरी तरह से प्रदूषण मुक्त हो जाएंगे। बता दें कि पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर रेलवे नॉर्थन रेलवे वर्कशॉप में हाइड्रोजन फ्यूल बेस्ड ट्रेन का प्रोटोटाइप तैयार कर रहा है। दरअसल दुनिया भर में डीजल से चलने वाले लोकोमोटिव को हाइड्रोजन से चलने वाले इंजन से बदलने की कोशिश चल रही है, क्योंकि बिजली से चलने वाली ट्रेनों का खर्च ज्यादा और मुश्किल है। इसके मुकाबले हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों में कम खर्च आएगा। भारतीय रेलवे के विरासत मार्ग, जहां मुख्य रूप से डीजल से चलने वाली ट्रेनें चलती है, उन पर अब जल्द ही हाइड्रोजन ट्रेनें दौड़ेंगी। इसमें Darjeeling Himalayan railway, Nilgiri mountain railway, कालका Shimla railway, Matheran hill railway, Kangra घाटी, बिलमोरा वाघई और मारवाड़ देवगढ़ मदरिया शामिल है। ये सभी नैरो गेज मार्ग है। डॉट भारत ऐसा करने वाला पहला देश नहीं है। इससे पहले जर्मनी और चीन में यह ट्रेन चल रही है। जर्मनी में इस साल हाइड्रोजन ट्रेन चलाई गई थी। इसकी कुल अनुमानित कुल लागत छियासी मिलियन डॉलर है।
बता दें कि जर्मनी की कोराडिया आइलैंड हाइड्रोजन ईंधन सेल द्वारा संचालित दुनिया की पहली यात्री ट्रेन है। ये ट्रेन कम शोर करती है और इससे निकास के रूप में केवल भाप और संघनित पानी निकलता है। ये ट्रेन एक बार में 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 1000 किलोमीटर दौड़ सकती है। जर्मनी में साल 2018 से इसका परीक्षण किया जा रहा है। चीन ने भी हाल ही में अर्बन रेलवे के लिए एशिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन शुरू की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसे सिंगल टैंक पर 600 किलोमीटर की रेंज मिलती है, जिसकी टॉप स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा है। डॉट चीन ने हाल ही में एशिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की है। हाइड्रोजन से चलने वाली सभी ट्रेनों को मेक इन इंडिया योजना के तहत भारत में ही बनाया जाएगा। हाइड्रोजन ट्रेनों के चलने से देश में हजारों नौकरियां पैदा होंगी। हाइड्रोजन ट्रेन हाइड्रोजन ईंधन सेल से चलेगी। ये ट्रेन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन बिल्कुल भी नहीं करेगी। आगामी हाइड्रोजन संचालित ट्रेनों को वंदे मेट्रो के नाम से जाना जाएगा। साफ है कि हाइड्रोजन ट्रेनें भारतीय रेलवे को ग्रीन इंडिया का चेहरा बनाएंगी, लेकिन इन ट्रेनों को बनाने में सबसे बड़ी मुश्किल इनको बनाने में लगने वाली भारी रकम है। भारत ट्रेनों के डेवलपमेंट के साथ लगभग 1275 स्टेशनों को दोबारा से बनाया जाएगा ताकि इन ट्रेनों को किसी भी तरह का कोई नुकसान न हो। बाकी आप लोग हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन के बारे में क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकॉन को ऑल पर सेलेक्ट करके रखें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए।